हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Mohit Singh Ruhal पे। तो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि अगर एक पर्सन दूसरे पर्सन को अगर चेक देता है तो जिस पर्सन को चेक दिया गया है क्या उसके Behalf पर कोई पर्सन केस फाइट कर सकता है या फिर नहीं। लास्ट वीडियो में ये पॉइंट डिस्कस किया था। आज की वीडियो में इससे भी इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि जिसने चेक दिया है क्या उसके Behalf पर कोई Case लड़ सकता है या नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये और बहुत इंपॉर्टेंट मतलब पॉइंट कहने को लीगल तरीके से ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत रेयर ये चीज़ डिस्कस की जाती है कि क्या जिसने चेक दिया है उसके Behalf पर भी कोई Case लड़ सकता है या नहीं। तो अब इसमें मेन चीज़ जो देखने वाली है वो ये है कि पहले तो ये जो Case है Cheque Bounce का, ये क्रिमिनल Case है और क्रिमिनल Case में जिस पर्सन ने ऑफेंस किया है उसी को सज़ा दी जाती है और अब उसके Behalf पे अगर किसी को फाइट करवाएंगे तो उसको सज़ा नहीं दी जा सकती। तो क्या वो फिर भी Case लड़ सकता है या नहीं? इसमें दो पहलू हैं। एक तो ये कि मान लीजिए पुराने Case की तरह, पुराने जो वीडियो थी उसकी तरह एग्जाम्पल लेते हैं। राम ने श्याम को एक लाख रुपए दिए। अब राम ने जो श्याम को एक लाख रुपए दिए और वो किसकी प्रेजेंस में दिए? मोहन की प्रेजेंस में दिए। अब श्याम ने जो है वो एक लाख रुपए का चेक दिया है राम को, ये भी किसकी प्रेजेंस में दिया? मोहन की प्रेजेंस में। अब जो श्याम है जिसने वो चेक दिया है राम को, वो चेक हो गया बाउंस। अब वो Cheque Bounce हो गया तो इस सिचुएशन में अब जो प्रोसीडिंग चलेंगी वो श्याम के अगेंस्ट ही चलेंगी। क्या अब श्याम जो है वो एसपीए मोहन के फेवर में दे सकता कि आपकी नॉलेज में है ये चीज़ें, आपको सारी ट्रांजैक्शन का पता कि मैंने पैसे लिए थे और आपको ये भी पता कि मैंने चेक दिया था, वो Cheque Bounce हो गया है, तो आप मेरा एसपीए बन के इस Case को फाइट कर लीजिए। क्या वो लड़ सकता है मोहन? मेन क्वेश्चन ये है।
तो इस सिचुएशन में पहली तो बात ये, अगर उस केस में सज़ा होती है तो श्याम को ही मिलेगी, क्योंकि श्याम ने जो है, श्याम ने ही चेक इशू किया था, उसी के अकाउंट से वो Cheque Bounce हुआ है। श्याम ही इसका ऑफेंडर है, Accused है, उसको इसमें सज़ा मिलेगी। पहली तो बात ये, सज़ा मोहन को नहीं दी जा सकती, चाहे वो एसपीए भी श्याम जो मोहन के फेवर में कर दे। अब दूसरी चीज़, चलो सज़ा मान लेते हैं हम कि सज़ा हम श्याम को ही देंगे, पर जो इंटायर ट्रायल है वो क्या मोहन फाइट कर सकता है ऑन Behalf ऑफ श्याम? कि श्याम ने एसपीए बना दी मोहन के फेवर में, अब मोहन लड़ेगा इंटायर ट्रायल, लेकिन जो श्याम को सज़ा श्याम को ही दी जाएगी, ऐसा भी नहीं हो सकता। बाकायदा मोहन को सारी चीज़ों का पता है कि एक लाख रुपए इसने लिया था, चेक भी मेरी प्रेजेंस में, सारे फैक्ट्स उसको पता है, एक एक चीज़ का गवाह तो है वो, उसको पर्सनल नॉलेज भी है, लेकिन फिर भी वो डिफेंड श्याम के Behalf पर नहीं कर सकता, क्योंकि क्रिमिनल केस में जिस पर्सन ने ऑफेंस किया है उसी को पनिशमेंट मिलती है और उसी को जो डिफेंड करना होता है। क्योंकि अब स्टेटमेंट भी होती है इसमें 313 सीआरपीसी होती है विदाउट ओथ, 313 सीआरपीसी जो है विदाउट ओथ स्टेटमेंट होती है, लेकिन वो Accused की ही कराई जाती है। फिर अब चार्ज भी लगता है इसमें, जैसे मेन क्रिमिनल केस होता है चलान पेश करने के बाद चार्ज लगता है, ऐसे ही Cheque Bounce के केस में भी जमानत कराने के बाद नोटिस ऑफ एक्विजिशन या फिर जिसको चार्ज बोला जाता है वो लगता है। अब वो Accused को ही लगेगा कि आपका ये सो एंड सो चेक जो है वो बाउंस हुआ था और आपने इतना अमाउंट देना बनता है इसका, तो क्या आप इस ऑफेंस को मानते हैं या फिर नहीं, वो उस Accused को ही बताना होता है। और जो दूसरा 313 की स्टेटमेंट मैंने बताई, 313 सीआरपीसी की, वो भी Accused को ही अपनी विदाउट ओथ करानी होती है। तो फ्रेंड्स, जो मोहन है श्याम के Behalf पर ना ही वो केस फाइट कर सकता, ना ही वो डिफेंड कर सकता, ना ही जो श्याम की पनिशमेंट है उस पर डाली जा सकती। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नई किसी लीगल टॉपिक के साथ। और अगर आपने ये चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ऐसे इंटरेस्टिंग लीगल पॉइंट्स इस चैनल पर डिस्कस होते रहते हैं। तो friends, thank you so much, bye bye.